भैया मैं तो खुद बर्बाद हो गया साला। मेरी तो खुद ज़िंदगी लुट चुकी है।
ऐसा कहने की नौबत आप सबको भी आ सकती है अगर आप इस वीडियो को एंड तक नहीं देखोगे, बिकॉज इस वीडियो में मैं आपको 3 best faceless YouTube channel ideas बताऊंगा जो कि यूट्यूब पर बिल्कुल नए हैं, उनमें कंपटीशन भी बहुत कम है और इन सभी niches में आपकी ग्रोथ भी बहुत तेजी से होगी। इसके साथ ही मैं आपको इन सभी niches के लिए एक एक वीडियो भी बनाकर दिखाऊंगा जिसको कि मैं canva में क्रिएट करूंगा, जो कि एक फ्री और इजी टू यूज सॉफ्टवेयर है। सो इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसी के साथ चलते हैं फर्स्ट नीश पे। सबसे पहले आप ये चैनल देखिए, स्टोइक बॉन्ड, जो कि स्टोइसिज्म और सेल्फ इंप्रूवमेंट के ऊपर वीडियोस बनाता है। शॉकिंग बात तो ये है कि इस चैनल ने सिर्फ 27 वीडियोस में ही 120 के प्लस सब्सक्राइबर्स गेन कर लिए हैं और ये चैनल सिर्फ 6 मंथ पहले ही स्टार्ट किया गया था और इसकी सेकंड वीडियो ही वायरल हो गई थी। अगर हम इस चैनल की अर्निंग्स देखें तो ये चैनल मंथली $30 टू $400 तक अर्न कर रहा है, यानी कि आराम से 40,000 टू 50,000 रुपीज के करीब कमा रहा है। अब चलिए जानते हैं कि अगर आप इस नीश में चैनल बनाते हो तो आप कैसे इस चैनल के लिए वीडियोस canva और AI का यूज करके इजीली बना सकते हो। सबसे पहले तो हमें वीडियो के लिए एक आइडिया लेना होगा जो कि मैं यूट्यूब से ही इसी चैनल से लूंगा। फॉर एग्जाम्पल मैं इस वाली वीडियो से आइडिया को पिक करूंगा, 7 stoic lessons to control your emotions. अब मैं इस वीडियो को कॉपी नहीं करूंगा बल्कि इसकी स्क्रिप्ट मैं अपनी तरफ से ही लिखूंगा, जिसको मैं चैट जीपीटी से लिखवाऊंगा, जिसमें मैं चैट जीपीटी को 7 लेसन्स के बारे में बताने के लिए कहूंगा जिससे हम अपनी इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। एंड हमारी वीडियो की स्क्रिप्ट हमारे पास आ जाएगी, जो कि आई थिंक हमारे स्टोइसिज्म चैनल के लिए बेस्ट है। इसके बाद मैं वॉइस ओवर जनरेट करूंगा जिसे मैं 11 लैब्स में आकर जनरेट करूंगा। 11 लैब में आपने यहाँ से एक अपनी पसंद की वॉइस सेलेक्ट करनी है और यहाँ पे स्क्रिप्ट पेस्ट करके जनरेट पे क्लिक करना है एंड डन, हमारा वॉइस ओवर भी रेडी है।
Marcus recounted a time when he lost his dearest friend in battle.
मैंने तो AI की वॉइस यूज की है, आप खुद की भी वॉइस को यूज कर सकते हो। हमारी वीडियो के स्टॉक फुटेजेस के लिए मैं लियोनार्डो AI का यूज करूंगा। लियोनार्डो में आकर आपने इमेज जनरेशन पे क्लिक करके इन सेटिंग्स को अप्लाई करना है। फिर आपने कुछ इस तरीके का प्रॉम्प्ट यहाँ पर लिखना है और जनरेट पे क्लिक करना है एंड हमारी इमेज जनरेट होकर आ जाएगी, जिसे कि मैं यहाँ से डाउनलोड कर लूंगा। मैंने कुछ और इमेजेस भी जनरेट की थी जिनके की प्रॉम्प्ट्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ना अब बारी है वीडियो को एडिट करने की, वो भी canva में। canva में आकर आपने यहाँ पर सर्च करना है YouTube वीडियो, फिर इस पर क्लिक करना है। देन आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। फिर आपने यहाँ अपलोड में अपलोड फाइल्स पे क्लिक करके इमेजेस और ऑडियो फाइल्स को इंपोर्ट करना है। देन आपने एक एक करके सभी इमेजेस को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। फिर आपने एक इमेज को सिलेक्ट करके एनिमेशन में आकर इस फोटो जूम इफेक्ट को सिलेक्ट करके अप्लाई टू ऑल पेजेस पे क्लिक करना है। फिर आपने इन दो इमेजेस के बीच इस ऑप्शन पे क्लिक करके ये फ्लो वाले ट्रांजिशन पे क्लिक करके अप्लाई बिटवीन ऑल पेजेस पे क्लिक कर देना है। फिर आपने वॉइस ओवर को ऐड करना है एंड लास्ट में एक कॉपीराइट फ्री म्यूजिक को ऐड करके उसके वॉल्यूम को थोड़ा डिक्रीज कर देना है। अब इस वीडियो पे कैप्शन जनरेट करने के लिए मैं कैपकट का यूज करूंगा, बट उससे पहले मैं यूट्यूब पे Vintage old film overlay search करूंगा और इनमें ये वाली ओवरले को डाउनलोड करके इसे और अपनी वीडियो को कैपकट में ले आऊंगा। सबसे पहले अपनी वीडियो को ऐड करूंगा और उसके ऊपर इस ओवरले को ऐड करूंगा। फिर इस फालतू की ओवरले को कुछ इस तरीके से डिलीट कर दूंगा और फिर इसे सिलेक्ट करके ब्लेंड में मल्टीप्लाई को सिलेक्ट करके इसकी ओपेसिटी को थोड़ा कम कर देना है। फिर आपने टेक्स्ट में आना है और यहाँ ऑटो कैप्शन पे क्लिक करके लैंग्वेज को सिलेक्ट करके क्रिएट पे क्लिक करना है। एंड आप देख सकते हैं हमारी वीडियो अब पूरी तरह रेडी है। फिर मैं इन कैप्शंस में यहाँ से कुछ अपने हिसाब से चेंजेस करूंगा एंड डन, हमारी वीडियो रेडी है।
Marcus recounted a time when he lost his dearest friend in battle. In the throes of grief, he resisted the inevitable, railing against the fates, but then he realized that resistance only deepened his suffering.
हमारी नेक्स्ट नीश है डॉक्यूमेंट्री नीश। ये रिडल नेम्ड चैनल देखिए, इस चैनल के 5 मिलियन से भी ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। इस चैनल की आप ग्रोथ देख सकते हो जो कि काफी तेजी से हो रही है। अगर आप इस नीश में चैनल बनाते हो तो आपके सक्सेसफुल होने के काफी हाई चांसेस होंगे, because लोगों को ये डॉक्यूमेंट्री वीडियोस देखना बहुत ही ज्यादा पसंद होता है। इस चैनल की अगर हम अर्निंग्स देखें तो ये चैनल हंड्रेड डॉलर्स टू one point five के डॉलर्स तक सिर्फ एडसेंस से अर्न कर लेता है। अब चलिए ये जानते हैं कि इस चैनल की वीडियोस आप canva में कैसे बना सकते हो। सबसे पहले तो मैं स्क्रिप्ट जनरेट करूंगा जिसमें मैं चैट जीपीटी को पिरामिड्स ऑफ गीजा की एंशिएंट मिस्ट्रीज के बारे में एक्सप्लेन करने के लिए कहूंगा एंड हमारे रिजल्ट्स निकल कर आ गए हैं जो कि काफी ज्यादा अच्छे हैं। चलिए इलेवन लैब्स में वॉइस ओवर जनरेट करते हैं। मैं पहले वाली वॉइस को ही यूज करूंगा और यहाँ पे मैं चैट जीपीटी से लिखवा स्क्रिप्ट को कॉपी करके पेस्ट कर दूंगा and just click on generate and हमारा वॉइस ओवर भी रेडी है।
The Pyramids of Giza, one of the seven wonders of the ancient world.
इसे मैं यहाँ से डाउनलोड कर लूंगा एंड चलते हैं सीधा एडिटिंग वाले पार्ट पे, जिसके लिए आपने सीधा आ जाना है canva में। यहाँ पे आपने सबसे पहले अपलोड फाइल से अपना ऑडियो अपलोड करके उस ऑडियो को इंपोर्ट करना है। फिर अब देखिए कि canva को सबसे बेस्ट क्यों कहा जाता है। मैं एलिमेंट्स में सर्च करूंगा पिरामिड्स ऑफ गीजा, तो आप देख सकते हैं मुझे हर तरह का ग्राफिक्स, इमेजेस और वीडियोस पिरामिड से रिलेटेड मिल गई हैं। फिर मैं अपने हिसाब से एक एक करके वीडियोस को ऐड करता जाऊंगा। फिर इतना कर लेने के बाद मैं इन फुटेजेस के बीच में ये ट्रांजिशन के ऑप्शन पे क्लिक करके ये मैच एंड मूव वाली ट्रांजिशन को सिलेक्ट करके अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर दूंगा। फिर इसके बाद मैं इस क्लिप को सिलेक्ट करके एनिमेट पे जाऊंगा और इस फोटो जूम एनिमेशन को सिलेक्ट करके अप्लाई टू ऑल कर दूंगा। फिर लास्ट में मैं पिक्साबे की वेबसाइट में आकर म्यूजिक में एंशिएंट मिस्ट्री सर्च करके एक अच्छा सा बैकग्राउंड म्यूजिक डाउनलोड कर लूंगा। फिर इस म्यूजिक को इंपोर्ट करके यहाँ पे ऐड करके इसके वॉल्यूम को डिक्रीज कर दूंगा एंड डन, हमारी वीडियो रेडी है। अब इसको मैं यहाँ से डाउनलोड कर लूंगा।
The Pyramids of Giza, one of the seven wonders of the ancient world, have captivated human imagination for millennia.
These colossal structures, built over 4,500 years ago during the reigns of the pharaohs Khufu, Khafre,
हमारी नेक्स्ट नीश जो है वो आई थिंक सबसे बेस्ट एंड सबसे इजी नीश है यूट्यूब पर, बिकॉज ये है क्विज नीश। लाइक ये डेली क्विज चैनल को देखिए, ये channel daily quiz videos upload करके मंथली मिलियंस में व्यूज तो गेन कर रहा है, बट उसके साथ ही ये चैनल थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स भी अर्न कर रहा है। इस चैनल ने छह महीने पहले ये क्विज वीडियोस अपलोड करनी शुरू की थी और सिर्फ सिक्स मंथ्स के अंदर इसने ऑलमोस्ट टू मिलियन सब्सक्राइबर्स कर लिए हैं। ये नीश की पॉपुलैरिटी का अंदाजा आप इससे लगा सकते हो कि बड़े बड़े क्रिएटर्स भी इन क्विज वीडियोस पर रिएक्शन वीडियोस बनाते हैं। सो अब चलिए इस चैनल के लिए वीडियो बनाते हैं, वो भी canva में। canva में आकर आपने सबसे पहले वीडियो को सिलेक्ट करना है, फिर इस पेज में आकर आपने यहाँ कलर से अपनी पसंद का एक अच्छा सा बैकग्राउंड कलर चूज कर लेना है। फिर आगे मैं यहाँ टेक्स्ट में से एक अच्छा सा टेक्स्ट सेलेक्ट करके लिखूंगा गेस द मूवी, फिर उसे कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर लूंगा। फिर मैं एलिमेंट्स में मैन सर्च करके ये वाले ग्राफिक को ऐड कर दूंगा। देन इन ग्राफिक्स पर एनिमेशन में आकर एक बढ़िया सा एनिमेशन इफेक्ट इन दोनों ग्राफिक्स पर ऐड कर दूंगा। फिर मैं इस स्पाइडर ग्राफिक पर राइट क्लिक करके शो टाइमिंग पर क्लिक करूंगा, जिससे कि मुझे इसकी टाइमिंग शो होने लगेगी। अब मैं इसकी टाइमिंग फाइव सेकंड्स तक एडजस्ट कर दूंगा और कुछ इसी तरीके से मैं बाकी के ग्राफिक्स की टाइमिंग को भी फाइव सेकंड्स तक कर दूंगा। तब तक आप कमेंट्स में ये मूवी गेस करो। और फिर एलिमेंट्स में मैं फाइव सेकंड्स टाइमर सर्च करूंगा और इस वीडियो को ऐड कर दूंगा और इस वीडियो का मैं एडिट वीडियो में जाकर बैकग्राउंड रिमूव कर दूंगा। फिर लास्ट में मैं स्पाइडरमैन मूवी का पोस्टर डाउनलोड करके यहाँ पर ऐड कर दूंगा और इस पर भी एक एनिमेशन इफेक्ट लगा दूंगा। और फिर लास्ट में मैं कुछ वीडियो के अकॉर्डिंग साउंड इफेक्ट्स को ऐड करके मैं डन कर दूंगा एंड जस्ट इस वीडियो को मैं डाउनलोड कर लूंगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अगर आप वायरल पॉडकास्ट शॉर्ट्स वाला चैनल बनाना चाहते हो तो इस वीडियो पर क्लिक करो।